जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल commando academy में। दोस्तों, आज का जो वीडियो स्पेशली आप सभी को पता है कि अभी जो नक्सलवादी और जो फोर्स के बीच में जो इंसिडेंट हुआ, उसके बाद में काफ़ी सारे नक्सलवाद के बारे में बहुत सारे बच्चे या बहुत सारे लोग हैं जो जानना चाहते हैं कि नक्सलवाद है क्या, क्योंकि ये नक्सलवाद आतंकवाद जब भी लैमलाइट में, आतंकवाद तो खासकर लैमलाइट में रहता है और इसके बारे में सभी लोग जानते हैं, लेकिन नक्सलवाद के बारे में ज़्यादातर लोगों को गलतफहमी है या नहीं भी जानते हैं। और हर एक जितने भी मैं लोगों के बारे में पढ़ता हूँ या कहीं पे भी जो नक्सलवाद के बारे में भी आप जो चीज़ें देख रहे हो, उनमें हर एक कोई ये कमेंट करता है कि इनका जड़ से सफाया कर देना चाहिए, सेना को क्यों नहीं सौंपा जा रहा है इनको। तो उसके पीछे क्या क्या रीज़न है कि इनको सेना के पीछे नहीं सौंपा जा रहा है, क्यों इनको Air Straik करके नहीं मारा जा सकता, क्यों इनका मतलब खात्मा नहीं किया जा सकता, क्यों उनका सफाया करने में इतनी तकलीफ हो रही है फोर्स को। आप सभी को पता आज हमारा देश इतना डेवलप है, ड्रोन कैमरों से इनकी निगरानी कर सकते हैं, ड्रोन के माध्यम से जंगलों में जाके, मतलब जैसे गढ़चिरौली में इससे पहले हुआ था, उसमें ड्रोन की मदद से नक्सलियों पर अटैक किया था और जिसमें चौपन के समथिंग नक्सलियों का इनकाउंटर भी हुआ था। तो उस प्रकार से इन इलाकों में जाके क्यों सरकार इतनी जल्दी, मतलब क्यों इनको बढ़ावा मिल रहा है, क्यों इनकी इतनी हिम्मत हो रही है कि किसी फोर्स के मतलब सात सौ सात सौ जवानों पे अटैक करने की इनकी हिम्मत हो रही है। आप सोचिए कि फोर्स के सात सौ की टुकड़ी पे अटैक करने के लिए कितना मतलब बल और पावर चाहिए, अब वो भी हथियार लेस फोर्स के लिए। तो क्यों इनकी इतनी हिम्मत हो जा रही है और क्यों उनके पास Air Straik नहीं हो रहा, क्यों इनको सेना को नहीं सौंपा जा रहा, इनका जो इनकाउंटर है क्यों हो रहा। तो आप सभी के काफ़ी इसके बारे में सोचे होंगे और बहुत सारे लोगों को ये मतलब इसके बारे में जानकारी नहीं है कि नक्सलवाद है क्या। एक्चुअली मैं आपको बताता हूँ कि नक्सलवाद है क्या, उसके बाद में फिर इसके बारे में बताऊंगा कि क्यों इनका सफाया करना, क्यों इन पर Air Straik नहीं की जा रही है, क्यों इन पर Air Straik करना इतना मुश्किल हो रहा है। आप सबको पता है कि जब पाकिस्तान में जाके, पीओके में जाके जब भारत की सेना Air Straik कर सकती है तो ये तो हमारे देश के अंदर है, कहीं जवाब भी नहीं देना। लेकिन दोस्तों उसका रीज़न क्या है, उसके पीछे एक बहुत बड़ा रीज़न है। नक्सलवादी किसी दूसरे देश के नहीं, ना ही वो किसी दूसरे देश के घुसपैठिए हैं जो हमारे देश में घुस गए और हमारे देश के लोगों को हानि पहुंचाते हैं। नक्सलवादी ना ही तो आम जनता को परेशान करते हैं, ना ही आम लोगों को परेशानी करते हैं। वो उनकी जो मांगे हैं वो सरकार की खिलाफत करते हैं और हथियार लेकर सरकार का खिलाफत करते हैं, इसलिए वो कानून अपराध भी है, क्योंकि उनकी जो मांगे वो नाजायज़ मांगे और वो उनको लोग, कुछ लोग हैं जो उनको बढ़ावा दिए जा रहे हैं, क्योंकि उनकी जो मांगे हैं जर ज़मीन जंगल, उनका कहना यह है कि ये जर ज़मीन जंगल ये हमारा, यानी जंगल भी हमारा, ये ज़मीन भी हमारी, और ये जितने भी जन हैं यानी जितने भी ये लोग हैं ये सब हमारे हैं, इन पे सिर्फ हमारी हुकूमत चलेगी, यहाँ पर सरकार की कोई लेना देना नहीं, सरकार की कोई हुकूमत नहीं चलेगी, इनसे कर भी हम लेंगे, इनसे टैक्स भी हम लेंगे, इनकी न्यायिक सुविधा भी हम देंगे, इनकी पनिशमेंट भी हम देंगे, इनको ज़मीन का आवंटन भी हम देंगे, इनका जितना भी लेना देना है वो सब हम करेंगे, इन किसको कौन सा जंगल देना है, किसको कौन सी खेती करवाना है, ये सब पावर हमारा है। तो दोस्तों ये आपको भी पता है कि लोकतंत्र में ये पॉसिबल नहीं है, कोई भी देश की सरकार ऐसी परमिशन नहीं दे सकती किसी भी हथियारबंद टोली को कि वो उनको जज बना दे, और सभी के सभी वो अनपढ़।
इसीलिए सरकार का उन इनका मुठभेड़ चल रही है। तो ये इनको कई बार कोशिश की जाती है कि आत्मसमर्पण कर दे, आत्मसमर्पण कर दे।
इसीलिए कोशिश की जा रही है कि ये।
सरकार हमेशा प्रयत्नरत रहती है कि ये कैसे न कैसे आत्मसमर्पण कर दे। आत्मसमर्पण करने वाले जितने भी नक्सलियों ने आज तक आत्मसमर्पण किया, उनको सरकारी नौकरी, रहने की सुविधा, फ्लैट यानी जो मकान या क्या बोलते हैं उसको क्वार्टर दिए हैं, रहने की सुविधाएं दी है, बहुत अच्छी सुविधाएं देती है ये, ताकि आत्मसमर्पण कर दे। सरकार भी ये चाहती है कि इनको कोई भी नुकसान नहीं पहुँचाए, ठीक है। तो इनकी जो मांगे हैं वो पूरी नहीं हो सकती। अब इसी मांगों को बढ़ावा देके आदिवासी लोगों को ये क्या करते हैं, भ्रमित करते हैं इस बात में। भ्रमित कैसे करते हैं, उन लोगों को बोलते हैं कि हम आपके लिए लड़ रहे हैं, हम आपके हक के लिए लड़ रहे हैं, ये सरकार आएगी अगर हम लड़ेंगे नहीं तो ये जंगल ले जाएगी, जंगल ले जाएगी तो तुम रहोगे कहाँ, और जब तुम रहोगे तो खाओगे क्या, तुम्हारी आने वाली पीढ़ी क्या खाएंगे, तुम्हारे बच्चे क्या खाएंगे जब सरकार पूरे जंगलों पर कब्जा कर लेगी। तो उनका कहने का मतलब सरकार तुम्हारे ऊपर कानून अपराध करेगी, तुम्हारे अत्याचार करेगी, तुम गरीब तबके के हो इसलिए हम तुम्हारे लिए लड़ रहे हैं। ये बोल बोल के फिर उनसे कर भी लेते हैं, उनसे अनाज भी लेते हैं, बहुत सारा सामान भी उनसे लेते हैं टैक्स के रूप में, और उनको अपने फेवर में रखते हैं हमेशा। इसलिए वो और किसी को, आम जनता को या उनको नुकसान नहीं पहुंचाते नक्सली। इनका सिर्फ लड़ाई सरकार से रहती है, सत्ता के अंदर से इनकी लड़ाई रहती है सीधी, यानी जो लोकतंत्र है उससे इनकी लड़ाई रहती है, सत्ता पक्ष से इनकी लड़ाई रहती है। लड़ाई ये रहती है, जो समझ गए होंगे कि इनकी लड़ाई क्या है, ये चाहते हैं कि जो इनका इलाका वहाँ पर सरकार कोई भी एक्टिविटी नहीं करे, उस वहाँ पर सरकार से कोई लेना देना नहीं, कहना का मतलब उसको अलग देश ही घोषित कर दे जिनमें इनका राज चले। तो दोस्तों ये तो पॉसिबल है नहीं, तो इसीलिए अब इन पे Air Straik क्यों नहीं की जाती? आपको और हमको सबको भी गुस्सा आता है इस बात पे कि जब हमारे जवानों के इतना नुकसान हो रहा है, क्यों जंगल में जाएंगे, जंगल इनके, ये तो जंगल में रात दिन रहते हैं, जवान उधर से हर रोज़ नया जवान जाते हैं, कोई इधर ना किधर से इन्होंने बम लगा रखे हैं, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ लगा रखे हैं, जवानों को पता भी चलता था क्योंकि कहीं से भी अगर जवान जाएगा उधर कोई ना कोई गाँव पड़ेगा, हर चारों तरफ गाँव ही गाँव है। तो जब भी जवानों की कोई टुकड़ी निकलेगी ड्यूटी के लिए, जब भी कोई मतलब पार्टी निकलेगी, तो उन गाँव की मदद से इनको पता चल जाता है कि इधर से फोर्स आ रही है। तो उसी वजह से फिर ये आईडी बम ब्लास्ट करते हैं। कई बार इन्होंने रोडे ब्लास्ट कर दिए, टावर को आग लगा दी है, कई पुलिस स्टेशन को आग लगा दी। अभी कुछ दिन पहले देखा होगा crpf के एक कैंप में घुस के पूरे कैंप को तोड़ दिए थे इन्होंने, वहाँ पर जो नया कैंप बन रहा था उसको तो उस गाँव वालों ने तोड़ दिया। अब पूरे के पूरे गाँव को तो पनिशमेंट नहीं किया जा सकता, तो ये क्या करते हैं, उसका फ़ायदा उठाते हैं नाजायज़, उन लोगों को भ्रमित करके पूरे गाँव वालों को उसका नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं। अब Air Straik करने का रीज़न क्या है कि इन पे Air Straik नहीं की जा रही या इनके ऊपर से बम नहीं गिराए। दोस्तों है क्या कि नक्सलवाद कौन है, ये नक्सली कौन है? ये आदिवासी इलाके के जो लोग हैं उनमें से ही कुछ ऐसे लोग हैं जो मतलब हथियारबंद टोली होकर नक्सली बन गए हैं, या सरकार का विरोध करते हैं। तो पूरा का पूरा गांव तो नक्सली नहीं है, वहाँ छोटे छोटे बच्चे भी हैं, इनके भी जो नक्सलियों के इनके भी बच्चे हैं, वो भी छोटे छोटे से कुछ बच्चे हैं, और भी लेडीज़ है, और भी जेंट्स है, और भी मतलब पूरा का पूरा गाँव है, सभी नक्सली नहीं है।
पूरे के पूरे गांव के गांव नक्सली नहीं है। हाँ, पूरे के पूरे गांव को ये मतलब आ, काम में ज़रूर ले लेते हैं अपने काम के लिए, मतलब सेना को परेशान करने के लिए काम में ले लेते हैं, लेकिन वो लोग नक्सली नहीं है। तो अगर Air Straik करें या बम गिराए तो फिर तो वो पूछेगा थोड़ा ना ये नक्सली है इसको मैं लग जाऊँ, ये नक्सली नहीं है इसको छोड़ दूँ, वो तो फिर सबको नुकसान पहुंचाएगा। तो कहने का मतलब है कि किसी एक गुनहगार को सज़ा देने के लिए, मतलब सौ गुनहगार को सज़ा देने के लिए एक बेगुनहगार की भी सज़ा नहीं होनी चाहिए। तो फिर तो बहुत सारे बेगुनाह मारे जाएंगे अगर ऐसा करते हैं तो। पता रहता है कि ये गांव, इस गांव में नक्सली है, पता रहता है, सरकार को भी पता रहता है, फोर्स को भी पता रहता है कि इस गांव में नक्सली है, इस गांव के कुछ लोग नक्सली है, पता रहता है, लेकिन उनकी पहचान नहीं है, क्योंकि ना तो उनका आधार कार्ड है, ना उनका आईडी कार्ड है, ना उनका पैन कार्ड है, उनका कोई कार्ड है नहीं, तो उनकी कोई आइडेंटिटी नहीं है कि कौन नक्सली है कौन नहीं। जब उसको वर्दी में और हथियार के साथ देखते हैं तब जवान पहचानते हैं कि ये नक्सली है, उसके अलावा उसकी कोई पहचान नहीं है कि ये नक्सली है कि नहीं। अगर उसके अलावा किसी को अगर गोली मार दी या किसी कारणवश किसी को एनकाउंटर कर दिया तो फिर सरकार को उसका जवाब देना पड़ता है कि आप साबित करो ये नक्सली कैसे, और साबित कर पाना बहुत मुश्किल है। कैसे साबित करेंगे अगर उसके पास में हथियार नहीं है तो साबित कर ही नहीं सकते कि ये नक्सली है, किसी भी कंडीशन में साबित नहीं कर सकते, क्योंकि वही गांव वाला है वही नक्सली है, पता ही नहीं चलेगा इस गांव में कौन नक्सली है और कौन गांव वाला, क्योंकि कोई इनकी खबर नहीं देता, क्योंकि गांव वाले इनके फेवर में रहते हैं, जहां पर ये ज़्यादा सक्रिय है वहां पर गांव वालों को ये अपने फेवर में रखते हैं, उनको मतलब इस प्रकार से मोटिवेट रखते हैं, गलत गलत बातें बता के, सरकार के बारे में गलत गलत धारणा बता के, फोर्स के बारे में गलत गलत बातें बता के, तो अपने फेवर में रखते हैं हमेशा। तो फिर पहचान पाना बहुत मुश्किल है। अब इस कंडीशन में अगर Air Straik करें या बम गिराएं या ऐसा करें तो आप सोचिए कितने निर्दोष भी मारे जाएंगे। छोटे छोटे बच्चे भी रहते हैं वहाँ पर, छोटी महिलाएं भी रहती है, और जो नक्सली नहीं है और जो इनसे परेशान है नक्सलियों से भी, वो भी लोग वहाँ रहते हैं, तो वो भी मारे जाएंगे। तो ये उचित नहीं है, किसी भी कंडीशन में किसी निर्दोष को नहीं मारा जाना चाहिए, उसका इनकाउंटर नहीं हो सकता। तो बम गिराएंगे तो फिर तो वो देखेगा नहीं ना कौन नक्सली कौन नहीं। तो इसीलिए यही सबसे बड़ा रीज़न है कि इन पे Air Straik नहीं की जा रही, इनका सफाया नहीं किया जा रहा, इतना मुश्किल हो रहा है इनको इनसे मतलब युद्ध करने में। आमने सामने की लड़ाई नहीं है, क्योंकि वहाँ पे आम जनता भी रहते हैं, आम लोग भी रहते हैं, तो इनके ऊपर आम लोगों के बीच में ये रहते हैं और इनकी पहचान नहीं कि कौन तो ये नक्सली है कौन नहीं है, इसीलिए इन पे अटैक करना मुश्किल। अब इन पे इनकी पहचान तब होती है जब इनके पास में हथियार होता है या जो इनकी ड्रेस होती है उस ड्रेस में ये रहते हैं, तब इनकी एक पहचान होती है कि हाँ ये नक्सली है, उस समय इनका इनकाउंटर किया जा सकता है, या जब ये फोर्स पे गोली चलाए या गोली फायर करे तब। अगर ये गांव वाले पत्थरों से भी अटैक करें तब भी गोली नहीं मार सकती कोई भी फोर्स गांव वालों को, क्योंकि पत्थर का जवाब पत्थर ही हो सकता है, गोली नहीं हो सकता, ये कानूनन अपराध भी हो जाएगा। अगर मान लो कोई गांव में तो गोली नहीं मार सकता, जैसे कई बार किसान आंदोलन भी अभी चल रहा है और भी कई ऐसे आंदोलन हुए हैं जिनमें पत्थरबाजियाँ ये हो जाती है, तो उसमें लाठी हो सकती है, गोली नहीं मारी जाती है।
ठीक है, जल्दी से गोली फायर नहीं कर सकते हैं। तो इसी कारण और ये लोग उन लोगों का फ़ायदा उठा रहे हैं, जो आम जनता वहाँ की उनका फ़ायदा उठा रहे हैं, उनको मतलब गलत चीज़ें बता के शिक्षा वहाँ तक ये पहुँचने नहीं दे रहे, रोडें वहाँ तक ये बनने नहीं दे रहे, डेवलपमेंट वहाँ तक ये होने नहीं दे रहे, लेकिन फिर भी सरकार निरंतर कोशिश कर रही है। और आने वाले टाइम में जैसे जैसे शिक्षा का स्तर बढ़ेगा इन लोगों में भी समझ आएगी और अपने आप धीरे धीरे, जैसे आज के समय में बहुत सारे नक्सली सरेंडर कर रहे हैं, आने वाले टाइम में ये लगभग लगभग सरेंडर कर देंगे, नहीं तो इनका खात्मा हो जाएगा दोस्तों। तो ये रीज़न है कि इन पर Air Straik नहीं की जा रही। जय हिंद, जय भारत।